इमरान खान जब अति उत्साह से उछलकर कह रहे थे कि करतारपुर कॉरिडोर के खुलने से पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था सुधर जाएगी, तब तक शायद भारत का संदेश उनके कानों तक नहीं पहुंचा था। मतलब भारत से मिलने वाले दान से पाकिस्तान अपनी झोली को भरने के ख्वाब बुन रहा है। यानी एक तरफ भारत से व्यापार बंद है तो दूसरी तरफ करतारपुर कॉरिडोर को ही व्यापार का जरिया बनाया जा रहा है। इसका मतलब यह है कि भारत का सिख समुदाय जो खैरात पाकिस्तान की झोली में डालेगा, उससे 225 करोड़ रुपए की वह आय बटोरेगा, जिससे वहां धीरे धीरे खत्म हो रहा अनाज अवश्य खरीदा जा सकता है। पर इससे पहले करतारपुर में सिख समुदाय का जत्था जाता, भारत ने पाकिस्तान पर एक बड़ा कदम उठा दिया है। भारतीय सेना ने सीमा पार पाकिस्तान की ओर स्थित पीओके में बड़ी पहल करते हुए पाक के जमूरों को हुरों की खोज करने भेज दिया है। सेना ने आर्टिलरी गन का प्रयोग करते हुए कम से कम 7 से 8 लॉन्च पैड्स को मटियामेट कर दिया है। इस सख्त जवाब से 4 से 5 पाकिस्तानी सैनिक भी हुरों की तलाश में चले गए हैं। भारतीय सेना द्वारा पीओके के अंदर स्थित जमूरों के ठिकानों पर कार्रवाई की गई। यह कार्रवाई जम्मू कश्मीर के तंगदार सेक्टर के सामने स्थित पीओके के जमूरों के ठिकाने पर की गई, जहां से 7 से 8 लॉन्च पैड्स को निशाना बनाया गया। यह सभी लॉन्च पैड्स अब धूल दूषित हो गए हैं। बड़ी बात यह है कि प्रत्येक लॉन्च पैड्स पर 7 से 8 जमूरों के होने की संभावना व्यक्त की जा रही है, जिसके बाद अनुमान यह है कि यहां से बड़ी संख्या में जमूरों का हुरों की खोज के लिए पलायन हुआ है। कुछ जमूरे मरहम पट्टी करवाए हुए अपने जाने की बाट जो रहे हैं। संभव है शाम होते होते यह संख्या बढ़ जाए और 72 हुरों की बजाय यह 2-4 हुरों से ही काम चलाने की सोचे। भारतीय सेना के पास इस बात की पुख्ता सूचना थी कि नियंत्रण रेखा के पार लॉन्च पैड्स पर जमूरे मौजूद है, इसलिए उसकी रणनीति यही रही कि इससे पहले वह एलओसी क्रॉस करे, इन्हें पहले ही क्रॉस कर दिया जाए। कुछ दिनों पहले भी यह खबर आई थी कि पीओके में जमूरों के लिए जमूरे कैंप बनाए गए हैं, जहां बाजवा के 500 के करीब जमूरे मौजूद हैं, जो भारत में घुसने की ताक में हैं। जिसके बाद भारतीय सेना के उत्तरी कमान के general officer commanding in chief lieutenant general Ranbir Singh ने कहा था कि सभी को निश्चित रहना चाहिए, कोई ज्यादा सांसें नहीं ले पाएगा। पर सवाल यह है कि पाकिस्तान के पिछवाड़े से धुआं कितनी मात्रा में निकल रहा है। उसकी स्वीकृति यही है कि उसका केवल एक सैनिक हूर की खोज में निकला है। साथ ही 3 नागरिक भी इसी वजह से दुनिया से रफू चक्कर हो गए हैं। पाकिस्तानी सेना के प्रवक्ता आसिफ गफूर महाराज ने कहा है कि पाकिस्तान इसका जवाब जरूर देगा। यानी यह मुल्क जब पिछवाड़े पर लाल रोगन का लेप कर लेता है तो तब इसे पता चलता है कि भारत ने तो पहले ही उसका ईद का चांद रूपी दिया बुझा दिया है। गफ्फूर का कहना है कि भारत ने जूरा, शाहकोट और नौशहरी सेक्टर में कथित रूप से सीज फायर को तोड़ा है। इसका मतलब यह है कि भारत ने उरी बालाकोट के बाद पाकिस्तान को फिर से फोड़ा है, यानी दौड़ा दौड़ा कर तोड़ा है। खास बात यह है कि सीमा के दोनों तरफ मामला टेंशन वाला हो गया है, जिसके बाद पाकिस्तान जरूर उछल उछल कर दिखा सकता है, पर उसकी उछाल बंदर की घुड़की से ज्यादा नहीं होने वाली है, क्योंकि मोदी के शब्द उसके कानों में रोज गूंजते हैं, छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं। पर इस बार तो छेड़ने की तैयारी ही कर रहे थे कि फिर भी हुरों की खोज में दौड़ा दिया। वैसे भी इनके तहमंद इतने मैले कुचैले हो चुके हैं कि उन पर कोई भी भाव नहीं लगाता है, पर भारत इन्हें निराश नहीं कर सकता। इसलिए इन पाकिस्तानी तहमंदबाजों को बेहतर हुरों की खोज में उतारकर कम से कम उन्हें तहमंदों से मुक्ति तो दिलाई जा रही है। पर यह शुरुआत है और यह तब तक शुरुआत ही रहेगी जबकि पड़ोस में पाकिस्तान रहेगा। यह मुल्क वो झुंझुना है जो थोता है और खनकना जानता है, इसे कितना भी ठोको नहीं सुधर सकता है। इसलिए जब तक यह धरती पर मौजूद है ऐसी शुरुआत होती रहनी चाहिए। कितना भी बड़ा कदम उठाओ, पाकिस्तान को यही महसूस होना चाहिए कि यह तो बस शुरुआत है। इसकी तशरीफ लाल रहे और ये अपने देश की जनता को यही दिखाता फिरे कि उसने लाल रोगन लगाया हुआ है, जैसे कि आज उसी हालत में अपनी जनता के सामने डींगे फेंक रहा है और जनता गधैया नृत्य भूलकर सिवैयों के दाम पूछ रही है। आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। आपसे शीघ्र भेंट होगी, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। जय जवान जय किसान जय हिंद, वंदे मातरम।